नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक, आप देख रहे हैं Money9. दलाल स्ट्रीट पर FII की खरीदारी ने पिछले छह दिनों से Sensex और Nifty में एक नया जोश भर दिया है। पिछले नौ महीने की बिकवाली अब खरीदारी में बदल चुकी है। सितंबर 2021 के बाद जुलाई का ये महीना पहली बार ऐसा है कि जब FII की जो इनफ्लो है वो पॉजिटिव हुआ है, जो बाजार और अर्थव्यवस्था दोनों के लिए एक पॉजिटिव साइन है। संदीप जी, आखिर FII को ऐसी कौन सी चीज़ है जो भारतीय बाजारों की ओर आकर्षित कर रही है और ये जो तेजी है वो किस वजह से बाजार में आ रही है?
देखिए, हम पहले भी इस चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं अभिषेक कि लगातार जो मंदी का एक माहौल है वो बाजार में कहीं ना कहीं फैक्टर्ड इन है। तो पंद्रह एक सौ तिहत्तर के आसपास का जो हमने सत्रह जून को लो बनाया था, वहाँ से एक सस्टेन्ड बाइंग इंटरेस्ट हमने मार्केट में आता हुआ देखा और पिछले छः दिन से तो लगातार खरीदारी ही देखने को मिली। परसों हम इस चीज़ को लेकर बात कर भी रहे थे कि जो चौका लगा है क्या ये छक्के में तब्दील होगा, और उसके ऐसे इंडिकेशंस थे भी कि हाँ सही में ये तब्दील हो सकता है।
ये छक्के मतलब और आज वो
क्यों? क्योंकि आप देखिए डॉलर इंडेक्स हायर लेवल से अब नीचे की ओर आता हुआ दिख रहा है, कमोडिटीज़ के प्राइसेस नीचे आ रहे हैं, एग्री कमोडिटीज़ के खास तौर पे आपका क्रूड 105 डॉलर के आसपास स्थिर है और सबसे अच्छी बात आपका जो रुपया है उसमें कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। अस्सी रुपये का जो लेवल है, जो साइकोलॉजिकल लेवल है, वो हमने पार किया, इंटरडे में पार किया, लेकिन उसके ऊपर क्लोजिंग अभी तक नहीं देखने को मिली है। आज भी आप देखें नौ पैसे की मजबूती के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो आज का जो लेवल था वो उनासी रुपये छियासी पैसे के आसपास का था, तो हम आज भी मजबूती के साथ बंद हुए हैं। और सबसे अच्छी बात है कि ग्लोबल मार्केट जो हैं वो भी पॉजिटिव साइड पे ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। डाउ में भी हम, हमने छक्का लगाया तो डाउ ने हैट्रिक, तीन दिन से लगातार डाउ में हम पॉजिटिव साइड पे क्लोजिंग देखने को मिल रही है। और कल जो लोअर लेवल से डाउ जोन्स में रिकवरी देखने को मिली, अगर आप चार्ट देखेंगे आपको बेहद शानदार नजर आएगी। डे हाई के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली। वैसे आप देखेंगे आपको करीब डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास के गेंस दिखेंगे डाउ में, लेकिन लोअर लेवल से यानी कि निचले स्तरों से छह सौ अंकों की रिकवरी डाउ में देखने को मिली है। अब डाउ में या फिर ग्लोबल मार्केट्स में ऐसा क्या होता हुआ दिख रहा है? देखिए, जितनी भी खराब चीज़ें थी, चाहे वो रशिया यूक्रेन युद्ध की बात हो, उससे इर्द गिर्द फिर वो चाहे आप खाने पीने की चीज़ों की बात कीजिए या बाकी कमोडिटीज़ की बात कीजिए, वो जिस तरह से उछल रही थी अब वो धीरे धीरे नीचे आती हुई दिख रही है। आज एक इंपॉर्टेंट हस्ताक्षर हो सकता है रशिया और यूक्रेन के बीच में, ग्रेन डील हो सकती है। तो उस, उससे पहले आप देखिए जितनी भी जो एग्री कमोडिटीज़ हैं उनमें लगातार प्रेशर देखने को मिला है। क्रूड आपका नीचे ऑलरेडी आ चुका है, डॉलर इंडेक्स में नीचे की ओर जो रुझान है वो साफ तौर पे दिख रहा है। क्यों? क्योंकि अब उतनी तेजी से ब्याज दरें बढ़ने की आशंका नहीं है जितना पहले अनुमान किया जा रहा था। महंगाई नीचे आती हुई दिख रही है और फेड ने भी ऐसा इंडिकेट किया है। इनफैक्ट माफ कीजिए, यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं बाइडेन साहब, उन्होंने कहा था जब 9% के ऊपर की महंगाई आई थी कि आंकड़े पुराने हैं, तो अब जो फेड की बैठक होने वाली है जिसमें फैसला आएगा अगले हफ्ते, उसमें ब्याज दरें जो बढ़ेगी वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उनकी जो कमेंट्री है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो जो अभी तक कीमतों में जो कमी आई है उसको कैसे देख रहे हैं, क्या उससे उनके आने वाले जो फैसले हैं उस पर कोई इंपैक्ट देखने को मिलेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए जो पूरा सिनेरियो है वो इसी और बनता हुआ दिख रहा है कि शायद जो हमने फरवरी में जो युद्ध बना शुरू हुआ था उसके आसपास जितनी भी चीज़ें, पूरा जो वैश्विक माहौल खराब हुआ था वो कहीं ना कहीं अब सुधरता हुआ दिख रहा है और उसका रिफ्लेक्शन आप FIIs के आंकड़ों में देख सकते हैं। जो आप कह रहे हैं कि लगातार खरीदारी हो रही है, चार दिन में आप देखें अभिषेक 4700 करोड़ रुपए की खरीदारी जो है वो FIIs की ओर से देखने को मिली है।
कैश कैश मार्केट में
और सबसे इंपॉर्टेंट आप देखिए उसका ट्रेंड देखने की कोशिश कीजिए। मैं आंकड़े देख रहा था, उन्होंने 18 तारीख को 150 करोड़ की खरीदारी करी, ये मैं कैश सेगमेंट के आंकड़े बता रहा हूँ। 19 तारीख को 976 करोड़, उसके बाद 1781 करोड़, फिर 1799 करोड़, यानी कि एक
मतलब चार से हम लगभग चार गुना हो गए हैं चार दिन में।
हाँ, तो जहां उन्होंने खरीदारी पहले शुरू करी उसके बाद आप देखिए क्वांटम बढ़ रहा है लगातार, उनका जो भरोसा है वो कहीं ना कहीं इंडियन मार्केट्स पे बढ़ता हुआ दिख रहा है।
मैं दोबारा फिर से
और मैं आपको कह भी रहा था कि FIIs कहाँ जाएंगे, चाइना में दिक्कतें हैं, अभी भी उनकी जो ग्रोथ रेट के आंकड़े आए थे अभी जीडीपी के वो नेगेटिव साइड पे हैं, यूएस में रिसेशन का खतरा है, यूके ऑलमोस्ट 45% इकॉनमी ऐसा मान रहे हैं कि वहाँ पे दिक्कत की बात है, तो फिर FIIs जाएंगे कहाँ? अब इतने ज़्यादा वैल्यूएशन करेक्ट हो चुके हैं, वो भी चिंता खत्म होगी। एक समय था कि वैल्यूएशन को लेकर चिंता है, अब वो भी बात खत्म होगी। कमोडिटी प्राइसेस नीचे आ रहे हैं, महंगाई अगर ज़्यादा नहीं बढ़नी है, आपकी ज़्यादा ब्याज दरें नहीं बढ़ेंगी, तो फिर इंडिया जैसे अच्छे मार्केट्स के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है। और वो FIIs के आंकड़ों में साफ तौर पर देखने को मिला है। और यही कारण है कि आप देखिए छः दिन से लगातार आज आपकी वीकली क्लोजिंग थी, उसके बावजूद भी आप 16,700 के ऊपर जाके बंद हुए हैं। तो ये कॉन्फिडेंस दर्शाता है ना केवल विदेशी निवेशकों का बल्कि सारे ट्रेडर्स का, मार्केट पार्टिसिपेंट्स का, कि हाँ जो अगला दिन आने वाला है हमारे लिए आज से भी बेहतर होगा, जिस वजह से आप बाजार बंद होते होते भी खरीदारी करके जा रहे हैं।
आज आरबीआई गवर्नर ने बैंक ऑफ बड़ौदा के कॉन्क्लेव में बहुत पॉजिटिव पॉजिटिव बातें की हैं, तो ये क्या पॉजिटिव बातें और इनका हम बाजार पर किस तरह असर देखेंगे आने वाले समय में?
हाँ, ये एक फैक्टर था जो मैं आपको बोलना भूल गया। और अब आप देखिए कि जो आरबीआई गवर्नर की ओर से कमेंट्री आई है वो पॉजिटिव क्यों है या उसमें अच्छी अच्छी बातें क्यों कही जा रही है। देखिए उनका क्या कहना था कि एक तो कोरोना और दूसरा जो रशिया यूक्रेन का युद्ध है उस वजह से ही दुनिया भर में महंगाई बढ़ी है, यानी कि और कोई फैक्टर नहीं है। और वो फैक्टर हम डिस्कस कर चुके हैं अभी कि वो शायद धीरे धीरे नीचे आता हुआ दिख रहा है, ईज ऑफ होता हुआ दिख रहा है।
तीसरा कोई फैक्टर नहीं, ईज ऑफ हो रहा है
और आज उन भी एक जो खाने पीने की चीज़ें हैं उनका जो एक्सपोर्ट है यूक्रेन से दोबारा शुरू करने के लिए और दोनों देशों के बीच में टर्की में एक शायद हस्ताक्षर हो भी सकते हैं। अगर वो हो जाता है तो आपकी खाने पीने की चीज़ों की जो दिक्कतें हैं, चाहे आपके वीट के प्राइजेस है, बाकी एग्री कमोडिटीज़ है, उनके जो प्राइजेस ऊपर गए हैं वो इनफैक्ट इस हस्ताक्षर होने से पहले नीचे आना शुरू हो भी गए हैं, काफ़ी तेज़ी से नीचे आए हैं। अगर और नीचे आते हैं तो महंगाई जो फूड इन्फ्लेशन है, जो खाद्य महंगाई है, वो ऑलरेडी नीचे आ जाएगी, तो फिर आपका जो दरें बढ़ने का खतरा है वो कम हो जाएगा।
वो कम हो
और दरें बढ़ने के खतरे की वजह से ही आप कह रहे हैं कि स्लो डाउन या तो फिर हार्ड लैंडिंग या आपका रिसेशन आ सकता है, तो वो एक बात खत्म हो जाएगी। दूसरी बात उन्होंने क्या कही है कि महंगाई में स्थिरता आ रही है। अब ये जो बात है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले भी वो कह चुके हैं कि अक्टूबर से हमारी जो महंगाई है उसमें कमी देखने को मिलेगी। अभी भी उनका यही कहना है कि महंगाई इन कारणों से बढ़ी है जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं है, वैश्विक स्तर के हैं, और हमारे यहाँ पे महंगाई स्थिर हो रही है, यानी कि स्टेबल होती हुई दिख रही है। साथ में उनका यह भी कहना था कि अब रुपए की जहां तक बात है तो उनका कहना है कि जिस तरह से यूएस में ब्याज दरें बढ़ रही हैं, डॉलर में स्ट्रेंथ आ रही है, मजबूती आ रही है, उस वजह से आप देखें कि रुपए में कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिली है। बैंकों की जहाँ तक बात है, उनका कहना है कि जो क्रेडिट ग्रोथ है वो उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली, यानी कि बैंकों की जो स्थिति है वो बेहद मजबूत है। आपके जो बैंक होते हैं वो आपकी इकोनॉमी का एक आईना होते हैं, उसका एक प्रतिबिंब होते हैं कि वो किस तरह से आपकी इकोनॉमी मूव कर रही है। और उनका साफ तौर पे ये इशारा था कि बैंकों को कि आप अपने शेयर होल्डर्स की बजाय अपने ग्राहकों के ऊपर ज़्यादा चिंता कीजिए। दो सेक्टर की उन्होंने बात करी, एक एग्री यानी कृषि और दूसरा एमएसएमई सेक्टर। इनको आप समय पर लोन दीजिए। यानी कि आप देखिए भाषा शैली से आप कुछ चीज़ों का अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि गवर्नर साहब कहना क्या चाह रहे हैं। वो ये कहना चाह रहे हैं कि हमारा फोकस ग्रोथ के ऊपर है, महंगाई को लेकर वो इतना ज़्यादा चिंतित नहीं है, महंगाई स्थिर हो रही है, वो उनकी ओर से साफ तौर पर देखने को मिला उनकी भाषा शैली में। अब ग्रोथ के ऊपर फोकस है पूरा कि किस तरह से महामारी के बाद आपकी जो इकोनॉमी बाहर निकल के आई है उसमें जो मेन इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं, जो आपकी बैकबोन है, जो एमएसएमई सेक्टर है, उसको पुश करने के लिए, उसको क्रेडिट लाइन देने के लिए बैंकों को वो इशारा कर रहे हैं कि उनको समय पर आप लोन मुहैया कराइए। यानी कि कहीं ना कहीं आपके जो गवर्नर साहब हैं ये इंडिकेट कर रहे हैं कि आपकी जो इंडस्ट्री है उसको सपोर्ट करने के लिए बैंक तत्पर रहने चाहिए, उनको क्रेडिट मिलना चाहिए और आगे ग्रोथ और मजबूत होगी और इसके लिए आरबीआई कदम उठाने के लिए भी तैयार है।
चलिए, ये आरबीआई गवर्नर की जो बात है कि जो हमारी बैकबोन है एग्रीकल्चर और एमएसएमई, इसको बैंक जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, नॉर्म, ये सही बात है कि उतनी ही ज़्यादा तेज़ी से हमारी इकोनॉमी ग्रो करेगी और हम जो जितनी मुसीबतों से घिरे हुए हैं वो भी कुछ ईज़ ऑफ होंगी, कम होंगी। और अगला सवाल यह है कि बाज़ार का जो अगला रेसिस्टेंस है, हमने आज सोलह पाँच सौ ऊपर क्रॉस कर लिया है, तो अब अगला रेसिस्टेंस हम लेवल क्या मान के चल रहे हैं बाजार के लिए?
देखिए, बाजार के लिए आपको याद होगा जब हम लगातार डिस्कस करते थे कि सोलह दो सौ पार हो जाए, सोलह दो सौ पार होगा तो सोलह चार सौ आ जाएगा, सोलह चार सौ के बाद सोलह आठ सौ और फिर उसके बाद सत्रह हज़ार, सोलह आठ सौ, सोलह आठ सौ पचास, यही वो लेवल है जो कि अब इमीडिएट यानी कि छोटी अवधि के जो रेजिस्टेंस है वो मार्केट्स के लिए कहीं ना कहीं है।
तो सोलह चार सौ हो गया, सोलह आठ सौ सत्रह हज़ार।
ये लेवल पार होंगे तो उसके बाद सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार पचास, ये वो जोन है जो कि Nifty के लिए एक रेजिस्टेंस के तौर पर काम करेगा। ये जब लेवल पार होगा फिर हम आगे और भी जो लेवल है उसकी बात कर सकते हैं। नीचे में जो सपोर्ट की बात है, सोलह चार सौ आपने पार कर लिया, जब कोई आप रेजिस्टेंस डिसाइसिवली पार कर लेते हैं तो वो आपके लिए फिर सपोर्ट बन जाता है। तो सोलह चार सौ ये आपका इमीडिएट सपोर्ट है नीचे की ओर, और, और उसके बाद सोलह एक सौ पचास ये लेवल है जो कि आपको सपोर्ट के तौर पर देखना है।
आज मैं एक अभी कोई न्यूज़पेपर में देख रहा था, उसमें किसी एक्सपर्ट से बात बोले कि 2024 तक Nifty जो है वो पच्चीस हज़ार हो सकता।
Sensex एक लाख।
हाँ, एक <laughs> ऐसा ये बड़े अच्छे सुनने में अच्छे लगते हैं, क्या ये वाकई ऐसा हो पाना संभव है?
देखिए, होना संभव है। मैं इस पे ना आपको एक छोटा सा जोक अगर आप मुझे अलाउ करो तो मैं आपको कहना चाहूँगा। मेरी ऐसे कभी किसी से बात हो रही थी तो उन्होंने ऐसे मजाक में एक मेरे से बात कही कि एक इंसान और दूसरा Nifty, इन दोनों को आखिरकार ऊपर ही जाना है।
ऊपर ही जाना मतलब मतलब
<laughs> तो आप हाँ कोई भी लेवल देख लीजिए, उसमें थोड़ा सा समय आपको इधर हेर फेर करना होगा, वो लेवल आ जाएंगे, वो लेवल आ जाएंगे आप।
मतलब समय लग सकता है लेकिन जाएगा जरूर। ठीक है संदीप जी, इस तेजी का जो आई है बाजार में पिछले छः दिन में हम देखें, ये कितनी टिकाऊ है और आप इसका अनुमान लगाने के लिए कोई ट्रिगर की ये सस्टेनेबल है या नहीं है, इसका हम कैसे आइडिया लगाएं हमारे दर्शक?
ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है और उसको आप बहुत गौर से समझिएगा। देखिए, अब पहले मैं आपको ट्रिगर बताता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कि कितनी टिकाऊ है ये। ट्रिगर्स की जहाँ तक बात है तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि नतीजे किस तरह के आते हैं। इस वीक आपको याद होगा हम डिस्कस कर रहे थे कि एचयूएल के नतीजे आने वाले हैं, अल्ट्राटेक के नतीजे आने वाले हैं। आज अल्ट्राटेक के नंबर्स आए, अल्ट्राटेक के नतीजों के बाद आप देखिए साढ़े पाँच परसेंट चढ़कर Nifty का सबसे चढ़ने वाला शेयर बनकर अल्ट्राटेक बंद हुआ। उसके बाद ग्रासिम, क्योंकि नंबर्स अच्छे आए थे, ग्रासिम में भी इंपैक्ट था, चार परसेंट के आसपास की मजबूती वहां भी देखने को मिली। अब दारमदार क्या है, आज शाम को रिलायंस इंडस्ट्रीज के रिजल्ट आने वाले हैं, देश की सबसे वैल्यूएबल कंपनी है।
सबसे बड़े
इनके नंबर्स कैसे आते हैं ये कहीं ना कहीं बाजार की चाल निर्भर करेगा। आज भी ये स्टॉक पच्चीस सौ के ऊपर जाके बंद हुआ है। दूसरी बात, इन्फोसिस, इनके नंबर्स 24 तारीख को आने वाले हैं। तो कुल मिला के देखा जाए जो बड़ी दिग्गज कंपनियां हैं उनके नतीजे किस तरह के आते हैं, क्योंकि ये हफ्ता जहां तक बात है तो नतीजों के लिहाज से भी अच्छा था। एक FIIs खरीदारी कर रहे हैं, आपकी जो महंगाई है वो नीचे आ रही है, बयान अच्छे आ रहे हैं, कमोडिटी प्राइसेस नीचे आ रहे हैं और नंबर्स ने भी, नतीजों ने भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव साइड पे सपोर्ट किया है।
ऊपर से
अब इन्फोसिस के नंबर और रिलायंस के नंबर्स कैसे आएंगे ये सोमवार उसके ऊपर बाजार कहीं ना कहीं निर्भर करेगा। 27 तारीख को अगले हफ्ते फेड की बैठक का फैसला आने वाला है, तो उसके ऊपर हम थर्सडे को, हाँ उसके ऊपर हम थर्सडे को यानी कि गुरुवार को रिएक्ट करेंगे।
फैसला है, मतलब उस पर तो पूरी दुनिया नज़र बनाए हुई है।
और गुरुवार को हमारे जो इंडियन मार्केट्स हैं उनकी वायदा बाजार की वीक मंथली एक्सपायरी भी है, तो उस लिहाज से देखा जाए मंथली एक्सपायरी काफ़ी उठापटक वाली, काफ़ी ज़्यादा
मतलब ये अगला वीक बड़ा उथल पुथल भरा रह सकता है।
हाँ, तो वो जो फैसला आने वाला है उस पर दुनिया भर के बाजारों की नज़र में, आपको पहले भी कह रहा था कि पौन परसेंट से ब्याज दरें बढ़नी है, उसको कोई नहीं देख रहा, वो हर कोई जानता है। फेड क्या कहता है, हाल फिलहाल जो कमोडिटी की कीमतों में गिरावट आई है उसके बाद फेड का क्या नज़रिया है, क्या वो इस चीज़ को लेके थोड़े से सुनिश्चित फील करते हैं कि हाँ ये जो कमोडिटी में गिरावट आई है क्या ये लंबे समय तक चल सकती है या कमोडिटी कीमतों में आगे गिरावट और जारी रहेगी, तो उनका स्टैंड थोड़ा सा सॉफ्ट हो सकता है।
अब उस पर पूरा दारोमदार
जितने हार्श या जितने सख्त कदम उन्होंने उठाने की बात करी, क्या उसमें कुछ कमी आती हुई दिखेगी? तो फेड की जो कमेंट्री है, जो फेड के फेड के गवर्नर साहब बोलेंगे उसके बाद वो क्या बोलते हैं वो सुनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और उसके साथ साथ आप देखिए क्रूड करेंसी तो इंपॉर्टेंट है ही है, कमोडिटी कीमतें जो कि आज हस्ताक्षर होने वाला है रशिया और यूक्रेन के बीच में, ये डील साइन होती है और उसके बाद कमोडिटीज, एग्री कमोडिटीज़ के ऊपर किस तरह का इंपैक्ट आता है ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा, आ, क्योंकि यही वो फैक्टर है जो कि आपकी महंगाई, ब्याज दरें और रिसेशन को कहीं ना कहीं कंट्रोल करता हुआ दिखेगा। और रिसेशन देखिए क्यों आया, क्यों रिसेशन की बातें हुई हैं, क्योंकि क्रूड ने सारा खेल बिगाड़ा है। जैसे कमोडिटी प्राइसेस ऊपर गए उससे सेंट्रल बैंक्स चिंतित हो गए, ब्याज दरें बढ़ाना शुरू करी, ब्याज दरें बढ़ेंगी आपकी ग्रोथ स्लो डाउन होगी और ग्रोथ स्लो डाउन अगर हार्ड लैंडिंग होती है तो उसी को आप रिसेशन बोलते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए आज का ये जो फैसला आने वाला है, ये जो डील हो जाती है अगर, तो ये कहीं ना कहीं इशारा होगा कि रशिया यूक्रेन के बीच में जो फरवरी 24 से जंग चल रही है वो कहीं ना कहीं खत्म होने के संकेत आपको मिलते हुए दिखेंगे।
वो अब कहीं कम
तो उस लिहाज से देखा जाए ट्रिगर्स बहुत इंपॉर्टेंट है और उसमें जो भाषा शैली होगी वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी।
वो मैं तो चलिए अब अगला जो पूरा हफ्ता है वो फेड और मार्केट कंपनियों कॉरपोरेट्स के रिजल्ट्स पर पूरी तरह से डिपेंड रहेगा। आप अगर आपके पास भी कोई शेयर बाज़ार से जुड़ा सवाल है, कोई क्वेरी है, आप कुछ स्पेशल जानना चाहते हैं तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हम अपने एक्सपर्ट से आपका जो सवाल है, जो समस्या है, उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। और आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप यूट्यूब पर हमारे चैनल Money9 को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप हमें Facebook, इंस्टाग्राम, यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, हमारा Money9 का ऐप आ चुका है। आप इसे ऐप स्टोर और आईओएस कहीं से भी, एंड्रॉयड और एप्पल आईओएस दोनों के लिए ये अवेलेबल है।
जरूर, एंड्रॉयड और आईओएस
आप इसे डाउनलोड करके हमारे जो exclusive market, gold, mutual fund, बीमा, हर चीज़ से जुड़ा हुआ, मतलब पैसे से जुड़ा हर चीज़, वो चीज़ जो आप जानना चाहते हैं वो वहाँ अवेलेबल है।
बीमा,
आप उसको ज़रूर डाउनलोड करें। और संदीप जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
thank you.